आप सभी भाइबरों को साधर नमस्कार से सुपसंद्या सार्था कवर्बन जाप्वाइंट योटूब चैनल आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता है चैनल पर नए हैं चैनल को सब्स्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें याय के लाइक अंदिबाक निक रख लें ताकि आपको नोटिफिकेस भण आप उसे शेयर करता हैं मजबूति के साथ आप सभी लोग चैनल को अधिक सदीक शेयर किया करें, ताकि हम सभी लोग भी आप सभी लोगों का पूरी तरीके से सपोर्ट कर सकें, टीम के सदस्यों का मनोबल बनता है, आप जब वीडियो को लाइक करते हो, टीम के सदस्यों में एक नई उर्जा का संचार होता है, जब आप वीडियो शेयर करते हो, और जब आ समझते हैं किसी भी जल प्रतनेधी से ऐसे खाली हाथ मिला जाता है क्या आप समझ सकते हैं कोई मंतरी होगा कोई विदायक होगा कोई सांसद होगा आप जाएंगे से छूच पहले की जिए जन्न करेंगे ना तो आपका काम अगर उकरने वाला होगा तो नहीं करेंगा ठीक है ना तो हर जगाओं पर सारी चीजे वो मेंटेन करके चलनी पड़ती है और मैं आप सभी लोगों उसे कहना चाहता हूं कि आप सभी लोग आपता है ना अगर एक बढ़िया सा भी बुक्के तयार कर वाय तो भी 255,500,300 लगे ही जाता है तो आप किसी भी आप निस्तराइव सामझे जाओगे तो एक बढ़िया सांदार सा बुक्के बनवा करके थोड़ा उसमें बिदेशी फूलू लगे हो थोड़ा सा इंप्रेशन इसे बनता है नहीं तो इसे ही ले जाओ ग्यापन इसे सोपो देखेंगे हाँ ठीक है जाए आप पीसे मुड़े नहीं गेट के बाहर निकले नहीं के कैबिन से तो लोग दुठाटे डस्ट मिल में डाल दिया जाओ है ना तो ऐसी चीजें अक्सर देखने के लिए मिलती हैं लेकिन हम लोगों की चीजें इंपैक्ट फुल क्यों होती हैं क्योंकि हम लोग जन प्रतिंदियों के आखों में आखें डाल करके बात करते हैं और जब तक उनको अपनी बातों से अपने तरकों से उनको एगरी ना कर के लेक्वाल हैं तब तक हम लोग चैन्स नहीं बढ़ते हैं को कि असलिए आप लोगों में अपना थोड़ीन कोई कारे लेके जाता हूं मेरा तो कोई काम ही नहीं होता आप सभी मेंetzt है आप लोगों से haraad जोड़कर के बिलोम्रता पुरुक निवेदन है अधिक साथिक व निमाली संबंदी वीवाद एक चरण को लेकर के हैं TGT एक चरण में हो रही है, LTE आपकी दो चरण पे कराने के लिए अड़े पड़े हैं इसी को लेकर के वीवाद हैं, बाकी कोई वीवाद नहीं है CDC बात में डंके की चोट पे इस चीज़ को बोलना हूं इस चीज़ को बोलना हूं, बाकी और कोई वीवाद नहीं है मादविक सिच्छा मंतरालेस इस बात को एक तब अस्पस्ट कर लिया है, क्लियर कर लिया गया है यही वीवाद है ठीक है ना, TGT वहाँ पे भाई इस पे हाई कोड का आदेस हाई कोड का आदेस यह है कि TGT गिने वाले को आप राजकीम लागू कर सकते हो राजकीम लागू करने का मतलब यह है कि वहाँ पर नान-बीयड कलाब इसे में है तो यहाँ पे भी नान-बीयड आ जाएगा ंसऐ चीदी सी बात है, तो इसमें पहाँदा किसका है? इसमें फाइदा सिर्फ और सिर्फ हमारे भाई बैएनओ का है ठीक है ना? और जैर सी बात है कि उनको अप्रोचनल्टी मिलेगी इसी का प्रारूप चेंज हुआ है इसी का प्रारूप चेंज हुआ है कि पहले TGT और PGT में आपको 125 प्रस्टन समंदित विसे के देखने के लिए मिलते थे लेकिन अब अब देखने के लिए क्या मिलेगा GS प्लस सब्जेक्ट 120 कोस्चन आपको सब्जेक्ट मिलेगा 30 कोस्चन आपको GS मिलेगा टाइम पीरेड वही होगा जो लोग से वायोग में LD grade का होता है आप लोगों को 60 जानकाली दी गही थे न तो यही चीज़े है परिवर्तन हुआ न उसका परिवर्तन इस पर पड़ा तो इसका परिवर्तन उस पर नहीं पड़ेगा पड़ेगा न तो LTI तो एक ही चनल में होनी चाहिए तो LTI को एक ही चनल में कराना पड़ेगा इसलिए लोग से वायोग बिग्यापन नहीं दे रहा है बाकी और कोई विवाद है ही नि आहरता का दुनिया भर का पमारा अगर कोई बताए के हरता का आहरता का अबीवाद है मेडिया तो अबये चाहप एक जागए करके पकड़ा दोगे ब्री निविज अगर में को पकड़ें कोई दिकस्त नहीं है सीधी सी चीज है ग्राउंड अस्तर पे काम करना वो अपनी एक अलग पहसान बनाता है आज की डिट में हम अगर कहीं भी निकले तो सबी लोग जा जाते हैं यहां साथ तक भी आए हैं विद्यार्थी मिलते हैं तो हम से भी सीनियर सीनियर ठीक है न वो विद्यार्थी पेर्च होते हैं प्रणाम करते हैं कि वास्ता में ऐसा नहीं है कि मतलब मैं अपने से यह चीज़े बोल ला हूँ यह आप सबी लोग हमें इस नहीं देते हो इसलिए मैं बोल ला हूँ तो आप लोगों का विश्वास जो भरोसा है न उन सारी चीज़ों को बस वही चीज़े की जाती है जो कि आप सबी लोगों के विश्वास भरोसे पर पूरी तरीके से ख़रा उतर सकें कारण यही है सबी लोगों को कुछ सोचनाय देना चाहता हूं कि इस विवाद को लेकर के हम सबी लोगों ने आज मातिमिक सिछा मंत्री महोधिया को ग्यापन संड़ किया और सबसे बड़ी चीज यह है कि संड़े के दिल हमारे जो लखनवु जिले के जिला धर्च है साथ साथ दो विधायक ना दो विधायक उनसे मिलने जाएंगे मुलाकात करके प्लस मुक्षमंत्री मुहोते से मुलाकात करके तमाब उन समस्चाओं को निराकृत कराने की कोसिस करेंगे जो कि आप सबी लोगों को परसान की हुई है जिसमें LT Grate का विग्यापन भी है GIC Prowokta का विग्यापन है खंड सिख्षा धिकारी का विग्यापन है खंड सिख्षा धिकारी की जानकारी आप सो भी लोगों को इसी चैनल के मात्रम से दी गई थी बहुत से लोगों ने हमारी फिर्की भी ले थी आज तक मैं नहीं भूला हूँ इस चीज़ को बहुत से लोगों ने फिर के लिए थी कि आपको लोग सिवा एक बारे को कुछ भी नहीं नालज है कुछ भी नहीं पता है आप ऐसे ही लोगों को बेवकूब बनाते हो यह चीज़े करते हो करते हो बेवकूब बनाना और बनना दो अलग लग चीज़े होती है आप अगर बेवकूब बनना ही चाहोगे तो कोई भी बना सकता है हम तो आप लोगों के लिए काम कर रहे है ना ऐसा तो है नहीं को उसके बदल में कोई सुलक ले रहे हैं आपसे आपको अपडेट दे रहे हैं आप लिए आपकी समस्चाओं के लिए लड़ रहे हैं और उसका 100% रिजल्ट आपको प्राप्त होता है फ्री आपको कॉस्ट मिलता है इतने बड़े बड़े जुलनत मुद्दे कि आप सभी लोग याचिका करकर करके परसान हो गए चुठकियों में आप मुझे इसको सॉल्व करा दिया ति क्या आपने कोई मुझे पैसे दिया नहीं दिया क्या हम ने आपसे कोई पैसे की डिमांड की नहीं की लेकिन आपका कारी हो गया ना बस यहीं चीज़ें सटीक अपडेट आपसे लोगों को प्राप्त हो तीस चैनल मौली का यह सब एकदम रफु चक्कर हो जाएगा थोड़ा सा समय दीजिए धैरे रखिए क्योंकि जब सार्थक भाईया मौजूद किसी भी चीज की चिंता करने के आउशक्ता नहीं है इजान लेजिए ठीक है ना बिल्कुल भी चिंतित होने के आउशक्ता नहीं है और जो कि यह आपका सिक्षा से वह चान आयोग पास यह सि जाना चाहती है हां यह चर्चा है यह मादमिक चिछा लेबलल तक चर्चा है ठीक है ना लेकिन आप टैंसल मत लीजिए अगर आप लोग चाहते हैं कि लोग सिवा आयोग के मादम से बिगआपन आयोग ।ो गारेंटी य अगर आप लोग चाहेंगे कि हाँ यह भी आपन सिख्छा से बचन आयोक से आये तो बिल्कुल चलो तुरंद घुमाते हैं आयोक से लेकर के उनको दे दिया जाएगे क्या दिक्कत हैं विद्यार्थियों की शुविधाय देखी जाती हैं विद्यार्थी कहां पर अपने आपको पर्फेक्ट समझ रहे हैं कहां पर प्रप्रेशन वह बैदरी नग्स कर सकते हैं किस आयोक के माध्यम सो एक जाने में जादा आपने आपको कमफडेबल मसूस कर रहे हैं यह माईने रखता है तो आप लोग चिंतित बिल्कुल ना हो क्योंकि सारी चीजे पॉस्ट्व हैं तो अधिकारियों को उगली करने से क्या मतलब है सोते हुए सेरों को उगली नहीं की जाती है अगर आप उगली करेंगे तो सेर तो फाट डालेगा तिसलिए सीधी सी बात है जो कारे हो रहे हैं उनको होने दीजिए पता लगे कि हम इन सारी चीजों को ले करके डिस्कस करें एक्स्प्लेन करें उनके सामने और वो चीज़ें वो फाइल है वहीं पर रुक जाएं दम तोड़ते हैं फी चलो भई या दुई साल कमल जराते रहो कवाली गाते रहो क्या दिकत है तो आप लोग चिंतित ना हो अपनी प्रिप्रेशन पर आप ध्यान दो आपकी सिमस्च्राओं के नेराक्राइं पर हम ध बता दे रहा हूं पहले सी ठीके ना आपका सिडूल जारी कर दिया जाएगा अब ये फरवरी में आपका एक्जाम होना है वैसे चांसे तो है क्योंकि पुलिस प्रणुर्टी बोर्ड जो बोला वो करके दिखा रहा है ठीक है और सबसे बड़ी चीज है कि मतलब एक माहौल क्रियाट करने की कोशिस है और हम सबी लोगों ने जिस तरीके से भाई पाइड़ी की कारकरता होмы के नात्रम जोगों ने जिस तरीख से फीड़़एक रहा है उसी के माध्यम से कि कम से कम नहीं तो एक लाख विद्यार्थियों को, कम इसकम एक लाख विद्यार्थियों को, चाहे वो यॉपिटर पलस्टी के माध्यम से हो, चाहे पुलिस पुर्णलती बोर्ड के माध्यम से हो, चाहे आपके लेकपाल भर्ती को लेकर को हो, आपके वीडियो को लेकर को हो, चाहे आपके जो है मतलब TGT PGT को लेकर को इन सभी विध्यातियों को जानिंग लेटर मुक्ष मंत्री और प्रतान मंत्री बाटने की प्लानिंग है एक दम असपस्ट है इस चीज़ को लेकर कि हम पहले भी इस चीज़ बोल चुके हैं तो नियुक्ति और कार्मिक तो योगीजी के पास है जब नियुक्ति और कार्मिक नहीं पास है तो जानिंग लेटर कहा से आएगा वह इस तो आएगा दिल्कल भी चिंतित मत होई है क्योंकि हम मौजूद है हम अपने भाईवेनों का किसी भी तरीके से एहित नहीं होने देंगे वैधानिक तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से जो चीजे लीगल है लीगल मार्ग का अनुसरान करते हुए हम उस चीज को उस प्रक्रिया को अपनाएंगे और विद्यार्कियों का कल्यान करेंगे हंड़ परसेंट तरह इल्लीगल काम मैं नहीं करता कोई भी ब्यार्ड मैं कोई सी को सपोर्ट नहीं करता सीधी शी बात है ठीक है ना और किसी भी तरीके से सीधी फारिस वाली गुंजाइस इस चैनल पर बिल्कुल भी नहीं है आप सभी लोग मेहनत करिए आपके मेहनत में अगर कोई समस्चे आ रही तो सार्थक भीया मजूर है चीदी शी बात आपको हमारे मैटर लेकर पढ़ने सब्सक्राइब करता है आप सभी लोगों का जनवरी से लेकर के फरवरी मैं आपको बताता आया हूँ कई भरती परिच्छाओं के प्रणाम को डिक्लेर करने चनला है P.E.T. 2023 के प्रणाम के बाद आप सभी लोग को कम सकम तीन से चार बड़ी विगयापन अवश्य ही देखने के लिए मिलने वाले हैं और यह विगयापन आप सभी लोगों के लिए बहुत बड़ा सरदर्द भी बनेंगे क्यों कि इनके एक्जाम आपस पर टक रहेंगे भाईया आगे पीछे रहेंगे अगर आप बेहदरीन तैयारी करेंगे तभी तो आप कुछ कर पाओगे और उसी माहाँ जाएगे आपकी टेस्ट एटी के अधार पर आएगा ठीक है ना अधियाचन प्राप्त हुए हैं अठतर सो पदों के और उन पदों पर आप लोगों को बिग्यापन इसी जनवरी महिनें देखने के लिए मिलेगा ठीक ना बिलकुल भी आपको चिंतित होनी का और शिकता नहीं है सार्था ग